फाइनली दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे ना Acer i Pro 2024 का एडिशन और HD ready के साथ में LCD plus Google TV है। और ये टीवी ना 32 इंच से लेकर 65 इंच तक का सभी साइज देखने को मिलेगा। सभी साइज का जो प्राइस रहेगा ना वो डिफरेंस देखने को मिलेगा। पर इस वीडियो में ना हम 32 इंच वाले स्मार्ट टीवी के बारे में बात करेंगे। आपको बताएंगे कि जो नॉर्मल साइज होता है 32 वाला, ये अपने हिसाब से कहीं पर भी आप एडजस्ट करा सकते हो। तो इस वीडियो में ना हम इसी Acer i Pro वाले स्मार्ट टीवी के बारे में बात करेंगे। आपको बताएंगे इसका प्राइस कितना रहेगा और ये टीवी आपके लिए कैसा रहेगा। The big billion days sale चल रहा है और इस सेल में आपको किस प्रकार का डिस्काउंट मिल सकता है, इस पर सब कुछ बताऊंगा, वीडियो के अंत तक बने रहे। और ये टीवी बाई करना चाहिए या फिर कोई अलग ब्रांड का टीवी लेना चाहिए, जैसे TCL हो गया, Xiaomi हो गया या फिर Redmi हो गया, ये जो टीवी है, या फिर Samsung हो गया, इसके मुकाबले में ये टीवी कैसा रहता है। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहले हम बात करते हैं Acer i Pro के बैक पैनल, यानी कि जो बैक का डिज़ाइन दिया गया वो मेटल का दिया गया है या फिर भाई प्लास्टिक का दिया गया। तो सबसे पहले जान लो जो बैक पैनल है पूरा प्लास्टिक का मिलेगा और नीचे जो स्टैंड लगाया गया ना वो भी आपको प्लास्टिक का ही देखने को मिलेगा। यानी कि सामने की तरफ से ना जो चीन्स और बेजल्स होते हैं डिस्प्ले में काफ़ी कम देखने को मिलेंगे, ना के बराबर है। तो बैक पैनल का जो प्लास्टिक पैनल है यानी कि सारा टीवी आपको प्लास्टिक का देखने को मिलेगा। नीचे जो यहाँ पर बॉर्डर होता है ना इसका, यहाँ पर आपको Acer का ब्रांड देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर डिज़ाइन के बाद में बात करते हैं डिस्प्ले के बारे में। तो डिस्प्ले में ना देखते हैं कि क्या क्या ऐड किया गया क्लियरिटी के लिए, यानी कि डिस्प्ले की क्लियरिटी के लिए। तो सबसे पहले जान लो कि 32 इंच का साइज़ दिया गया है और यहाँ पर ना आपको जो 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में 16 मिलियन कलर देखने को मिलेगा। HDR का सपोर्ट मिल जाएगा जो काफ़ी अच्छा है। और इसमें ना फ्रेमलेस का डिज़ाइन देखने को मिलेगा, यानी कि यहाँ पर चिन्स बेजल्स ना के बराबर है, पूरा का पूरा डिस्प्ले ही नज़र आएगा। 178 का व्यू एंगल मिल जाएगा। किसी भी साइड से आप बैठकर अच्छे क्लियरिटी में स्मार्ट टीवी में जो भी चल रहा हो, मूवी हो गया या फिर कार्टून हो गया, कोई भी चीज़ हो तो आसानी से आप देख सकते हो। कोई भी यानी कि ब्लैक कलर का आपको नज़र नहीं आएगा किसी भी साइड से देखोगे तो। यहाँ पर डिस्प्ले जो है ना काफ़ी अच्छा आपको क्लियरिटी प्रोवाइड करेगा और जो डिस्प्ले की क्लियरिटी रहेगा वो आपको अच्छी नज़र आएगी। आगे बात कर लेते हैं साउंड के बारे में। डिस्प्ले के बाद में साउंड की सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि टीवी में अगर साउंड की क्लियरिटी अच्छी नहीं है तो वो टीवी आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा। इसमें 15-15 वाट के डुअल आइडियो सपोर्ट वाले साउंड मिल जाएगा, यानी कि 30 वाट का साउंड मिलेगा तो बेस्ट है। डॉल्बी आइडियो का सपोर्ट दिया गया है। एटमोस्ट का होता तो और भी बेहतर होता, पर आइडियो का सपोर्ट अच्छा क्लियरिटी आपको निकाल के देगा, तो साउंड भी आपको बेहतरीन देखने को मिलने वाला है। आगे बात कर लेते हैं भाई यहाँ पर कनेक्टिविटी के बारे में कि कनेक्टिविटी क्या क्या दिया गया। 2 HDMI port मिल जाएगा, 1 USB port मिल जाएगा, डुअल वाईफाई बैंड मिल जाएगा और यहाँ पर ब्लूटूथ भी देखने को मिलेगा। हेडफोन देखने को नहीं मिलने वाला, आप बाहरी साउंड को ऐड नहीं कर पाओगे। और साथ में ना गूगल असिस्टेंट भी देखने को मिलेगा।
आप रिमोट में बोल करना आप किसी भी चीज़ को सर्च कर सकते हो। ये काफ़ी अच्छा फीचर्स होता है और गूगल हमेशा अपने टीवी में देता है। आगे देख लेते हैं इसके प्रोसेसर के बारे में, क्योंकि ये 2024 का एडिशन है और Android 14 पर सपोर्ट करता है। तो इसमें जो प्रोसेसर है ना मेली G31 मिलेगा, 1.5 GB RAM के साथ में 16 GB internal storage दे रहा है। भाई इस बजट में ना आपको 16 GB RAM किसी भी स्मार्ट टीवी में देखने को नहीं मिलेगा। हमने काफ़ी सारा स्मार्ट टीवी का वीडियो बनाया है, चैनल पर है, आप जाकर देख सकते हो। उस वीडियो में ना हमने जितने भी टीवी बताए उसमें सारे के सारे स्मार्ट टीवी जो 2 GB RAM और 16 GB RAM मिलेंगे, पर इसमें ना आपको 1.5 GB RAM के साथ में 16 GB internal storage मिल रहा है। तो ये ना इस बजट में काफ़ी बेहतरीन टीवी होने वाला है। आगे बात कर लेते हैं कि ये टीवी जो है ना कब लॉन्च किया गया था। तो 19 सितंबर 2024 का एडिशन है, 2024 में लॉन्च किया गया था। और अभी के समय में ना अगर आप कंफ्यूज हो रहे हो कि हमें कौन सा टीवी लेना चाहिए और वो भी 32 इंच का, तो ये टीवी जो है ना आई प्रो यानी कि Acer 32 inch i Pro smart TV, ये आपके लिए बेहतरीन होने वाला है। और इसमें क्लियरिटी भी आपको अच्छा नज़र आएगा और कोई भी कमियां हमें इसमें देखने को नहीं मिला। पर डिस्प्ले के रेजोल्यूशन में थोड़ा सा कमी मिल गया है, जो 720 दिया गया, थोड़ा 1080 होता तो क्लियरिटी और भी अच्छी प्रोवाइड करता। और जो फीचर सेट किए हैं ना वो सारे बेस्ट हैं। रिमोट में देख लेते हैं क्या क्या दिया गया। तो यहाँ पर यूट्यूब मिल जाएगा, प्राइम वीडियो मिल जाएगा, नेटफ्लिक्स मिल जाएगा, हॉटस्टार देखने को मिल जाएगा। ये सारे शॉर्टकट की होते हैं जो रिमोट कंट्रोल में देखने को मिलते हैं आपको। और टीवी में कोई भी कमियां नहीं है, आप अपने लिए अगर बाय करना चाहते हो 32 इंच वाला स्मार्ट टीवी तो इसे ले सकते हो। लास्ट में बात कर लेते हैं इसके प्राइस के बारे में। तो 10,499 रुपया इसका बजट है, यानी कि इसका प्राइस है जो मेन प्राइस है। फ्लिपकार्ट पर अगर आपके पास HDFC का क्रेडिट कार्ड है या फिर डेबिट कार्ड है, हो सकता है कि डेबिट पे ना मिले पर क्रेडिट कार्ड पे 1000 का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो 9,449 रुपये में आपको ये टीवी देखने को मिल जाएगा। तो आप अपने हिसाब से देख लेना कि ये टीवी आपके लिए बेहतरीन है या फिर नहीं। पर मेरे हिसाब से ना, मेरे कहने पर अगर परचेस करना चाहते हो तो ये टीवी के साथ आप जा सकते हो, कोई भी इसमें कमियां नहीं मिलने वाला। तो अगर आपको इस टीवी से लेकर कोई भी कंफ्यूजन होगा ना तो आप हमें कमेंट कर सकते हो, मैं कमेंट का रिप्लाई तुरंत दूंगा। तो अगर वीडियो पर पहली बार आए थे या फिर मुझे पहली बार देख रहे हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे।